प्लाइन करने के लिए मजबूर हो गए तो सत्ता के वास्ते के राना के रास्ते नमस्कार न्यूस वर्ल इंडिया की आज से एक नई मुहीम आप लोगों का प्यार आशिरवाद एक नई मुहीम के साथ आपका आगास वो तमाम न्यूस चैनल्स जो नहीं उठाते आपकी आवास हम इस मन्स से पूछेंगे हर वो सवाल जो सवाल आपके हैं जो आपके जहन में उठते हैं जो पूछे नहीं जाते उन सवालों को उस मुहीम को हम आपके सायोग से एक इमानदार निस्पक्ष कोशिश लगातार जारी रखेंगे आज से इस मुहीम का एक नया आगास हुआ है आपकी हिम्मत आपका होसला हमारी भी हिम्मत बढ़ाएगा आज जिस मुद्दे को हम आपके बीच में लेकर आए हैं उस मुद्दे से भी मैं आपको रूबूरू करवाओं और अपने तमाम पैनलिस्ट चुमिर साथ जुड़े हुए हैं जो जाने वाने चेहरे हैं और अपनी बेबाक राय के लिए जाने जाते हैं अपने तरकों से तमाम न्यूस चैनल पर अपनी बात रखते हैं उनसे भी मैं आपको मिलूआँ का लेकिन आज मसला उत्तर प्रदेश की सियासत से जुड़ा है सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश की सियासत से नहीं जुड़ा मस्ला सुप्रीम कोर्ट से भी जुड़ा है लखीमपूर खिरी से भी जुड़ा है और जुड़ा है एक राज्ये के राजपाल से लेकिन इसकी शुरुवात साल 2017 से करना चाहूँगा साल 2017 याद कीजिए जब ठीक विधान सबाद चुनाओ से पहले केराना से हिंदूों के पैलाइन का मुद्दा चुनाओ से पहले खूप गुञा था जोर से गुञा था तब तकालीन सांसत हुक्म सिंग ने दावा किया था और दावा ये कि 300 से ज़्यादा परिवारों ने पैलाइन का आरोप लगा था कि पैलाइन किया तब अखलेश सरकार ने आरोप को निराधार बताया 2018 का उपचुनाव आया बीजेपी केराना से ढार गई 2019 में फिर से बीजेपी ने जीत हासिल की मगर अब 2022 से पहले केराना एक बार फिर से सियासत के केंदर में है क्योंकि यूपी के मुख्य मंत्री योगी केराना पहुँचे कुछ परिवारों से मुलाकात की जिन्होंने घर छोड़ा था पीडित परिवार अब विपक्ष आरोप लगा रहा है कि योगी चुनाव से पहले मुख्य मंत्री योगी आदितिनाद चुनाव से पहले सामपरदाइकता फिला रहे है हिंदू-मुसल्मान की पिच पर चुनाव लड़ना चाह रहे है ये आरोप है विपक्ष का मगर सवाल ये कि कहराना पर जोर क्या किसान आंदोलन की काट है किसान आंदोलन किसान आंदोलन से जुड़ी हुई एक बड़ी ख़बर आज सामने आई लखीमपूर खिरिकान सुप्रीम कोट में चौथी सुनवाई थी सुप्रीम कोट को यूपी सरकार की जाच पर भरोसा नहीं है कोट नहीं कहा कि ऐसा नहीं चलेगा सवाल क्यू उठा रहे है कोट उस नियाएक आयोग को जारी रखने की कोई जरुरत नहीं है ये कोट कह रहा है कुछ नामों का सुझाओ भी कोट ने दिया है तो मसला सीधे तोर पर सियासत से जुड़ा है आज इसी तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे हमार साथ तमाम पैनलिस जुड़ेंगे हमार साथ जुड़ेंगे अश्वनी शाही जो की बीजेपी के नेता है भुपेद, भुदेव, शर्मा, जो की प्रवक्ता है कॉंग्रेस के शौकत अली हमार साथ जुड़ेंगे सपा के चहरे है एक के मिश्वरा रानितिक लिशेशक है धीपक शंधार RSS के वचारा के लेकिन पहले जरा तीन बयान में आपको सुनाना चाहूंगा मुक्खे मंत्री, योगी आदित्तिनाद के वो तीन बयान ध्यान से सुनिएगा और फिर उसके बाद इस चल्चा को हम आगे बढ़ाएंगे वो सवाल जो आपके जहन में है वो सवाल ठोक बजाकर हम पूछेंगे लेकिन पहले ये तीन बयान सुगी है जिन लोगों पेने वोड़ मेंता सबोज करी है वे मुझखा नगर के दकायों मुस्तमान कहते थे वे केराणां के आद्पायों कन समान कहते थे क्योंकि उनके लोड़ मेंता बही को था जब मुझखा नगर में दो गृतोस मौझान मारे लग मेरे हैं तब लगों को जाती नजब नहीं आ रहे थी जब हम पर गृतोस हिंतों के घर चलाए का रहे थे तब ये जाती मात की राज़ीती करने वाले तब इसको जाती नहीं आ रहे थी लेकिन भाईयों लेनों ये धर्व चक्र है इसी के लिए कहा गया है धर्व चक्र को परतनाई की पाद इसी लिए कही नहीं है ये चक्र तो घर्म का भूंता है ये चक्र ऐसा मोती जिने भुमा दिया है जो रोग पल्पाट मंदिर जाने में संगोज करने थे आज पूर्पाट पीका इतना बड़ा लगता है और इतना बड़ा लगाते हैं कि जैसे यही समसे बड़े हिंको है मुझप्पा जगता जब्का रहा हो या तिर पेराना का प्रायन ये हमारे लिए रास्मितिक मुटा नहीं प्रदेश और देश के आने वाली आज का मुझता रहा है और हम तो जब सत्ता में नहीं दें तक भी हम लोग कहते हैं कि इस प्रकार की कारणा महर्वत और हम स्विकार नहीं करेंगे और सत्ता में आए तो अप्राद और अप्रादियों के पुटी जीरो टॉपनेंस की नीद के भखकार अप्राण हुआ कभी के रहाना कस्ते में आके प्यापारी और यहां के नात्रिकों को प्लैंट करने करें मजबूर करने वाले अप्रादी प्रादी आपने विकार सारे चार वर सेकेंडर प्लैंट करने करें मजबूर हो गया है वारा सो अठत पर प्येसी के जवान रहेंगे आप पार प्येसी का एक गटालियन केंप छोटा होता है गटालियन बड़ी होती है यहां पर इसले वी व्येद परिश्टिति का सामा करने के यहां की प्रेग मगरिक के मन में सुरक्सा का इप्लैया विष्वास जागर करने के लिए पढ़ी भूनिका का निरुवान कलेकार और नहीं तो आश्वासन देविदिए आज एक पर भिर से मैं आपके पास आया हूं आपसे क योगी आदितिनात किस तरह से अपनी बात को रख रहे थे और सीधे तोर पर निशाने पर केराना का रास्ता जो है अब क्या वाकई में लखनव का हम जिक्र करेंगे क्योंकि लखनव के रास्ते से कहते हैं कि दिल्ली की सत्ता का हासिल होती है और दूसी तरफ अब क्या वाकई केराना के रास्ते यूपी के वास्ते ये सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि जिस तरह से जिस अंदाज में योगी आदितनेनात हिंदूत के पिछ पर आकर खेल रहे हैं उससे संकेत और संदेश साफ है कि लड़ाई अब वाकई सामपरदाइक नजरिये से लड़ी जाएगी और क्या वाकई विपक्ष इस पिछ पर आकर चुनाव लड़ना चाहेगा आपको बता दें हमारसा जो मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे आपको रूबूर करवादेते हैं अश्वनी शाही जो की परवक्ता है बीजेपी के पार्टी के जाने माने चहरों में से एक हैं साथी साथ भुदेव शर्मा हमार साथ जुड़ेंगे कॉंग्रेस के परवक्ता हैं कुछी देर में आपकी स्क्रीन पर ये चेहरे दिखाई देंगे एके मिश्रा हमार साथ जुड़ेंगे जो की राजनेतिक विशेशक हैं अपनी बेबाक राए के लिए तमाम न्यूस चैनल पर आप देखते हैं उनको सुनते हैं और अपनी बेबाक राए के लिए वो जाने जाते हैं साथी साथ दीपक शंगधार मिरसा जुड़ेंगे जो की RSS और हिंदुत का जो मिश्रा निस्वच देखा जा रहा है माना जा रहा है कि उत्तरप्रदेश में RSS बेहत एक्टिव हो चुकी है और वो सीधे तोर पर इस चुनाव को खुद होल्ड कर रही है परदे के पीछे अब इस पूरे सियासी लड़ाई को जिस अंदाज में लड़ने की कोशिश BJP कर रही है क्या वो वाकई में काम्याब होगी और क्या वाकई में चुनाव आया तो कहराना याद आया इस पूरे मसले को लेकर आज हम चर्चा करेंगे कुछी देर में आपके TV स्क्रीन पर तमाम महमान हमार साथ जुड़ेंगे और इसी मसले को लेकर किस तरह से इस लड़ाई को लड़ा जा रहा है उस पर चर्चा की जाएगे मेरे सहयोगी बताएंगे मुझे कि क्या हमार साथ महमान जुड़ गए हैं सभी तो प्लीज सब को स्क्रीन पर लाईए और ये चेहरे आपके सामने होंगे माफी चाहूंगा देरी से आने के लिए लेकिन आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है एक नई शुरुवात आज से हम करने जा रहे है बहुत-बहुत शुक्री आप सभी में मारों का और अश्वनी शाही शुरुवात आप से करना चाहूंगा आज उत्तर प्रदेश की 24 करोड की आवाम जानना चाह रही है पहला सवाल आप से कि क्या वाकई चुनाव आया तो केराना याद आया आप लोगों को शाही जी तिलक जी चुनाव अभी दूर है चुनाव अभी पांच-छे महिने है अभी चुनाव में जो है हम लोग ये आरोप लगाना विपक्ष का काम है इतिहास गवा है माननी कर्म योगी आदित तिनाजी अकेले मुख्यमंतरी है जो पूरे प्रदेश के हर जिले का दो से तीन बार दोरा कर चुके है हमारे पुर्व कुछ मुख्यमंतरी तो बिजनोर और नोयडा नहीं जाते से कि मुख्यमंतरी की कुर्सी चली जाएगी और योगी आदित तिनाजी ने उस मिठक पो भी तोड़ा और पूरे प्रदेश वो लग्नव में दिन भार रहते हैं सर आप कह रहें कि चुनाव दूर है विकास के मोड में रहते हैं तिलग जी चुनावी मोड में नहीं विकास के मोड में 24 करोर जंता के हित के कामों के लिए योगी जी रगे रहते हैं और उसी कड़ी में कहराना चले गए तो भी पक्षी लोगों को तर दो गया आरोप है कि आप धर्म की रा निती कर रहे हैं शाही जी धर्म की रा निती है तो ध्यंका वाडरा جो वर उसनकर परिवार से आती हैं मानी मौलाना मुलायम सिंग जिन्हों interacting निहँचे कार्शयों के खुण से सरजु को लाल किया था मुलायम सिंग और जिन्नों ने कहा च्प्रेंट बिधान समा लखनो के चुनायों में उपचुना हो रहा था उन्हों की चो मिने का हिंदु ने कहा कि अब मैं इतने हीं वहलौ को मैंने मरवा दिया आप लोगों के लिए ये धर्म का यह हज हाउस बनवाते हैं अब ने अपने अपने संभव में राम मंदिर को रखा और और राम मंदर के निर्मार हो रहा आपको एक उधारत देता हूँ जोग है एक क्यों है छिपीज कर रहे हैं धर्म की राजनिती हम नहीं कर रहे हम तो अपने अजंडे पर काम करें और हमारा अजंड선 व्लकुल सब्सक्ता तो मुझे एक बात बताईए कि अबारा जान कौन बोलता हनुमान की जाती कौन बताता है हनुमान की जाती बताने की बाती नहीं है जो तोपी लगाकर और अपने मुख्यमंतरी के घर में आपतारी की पार्टी कर रहे हैं और हिंदूओं को मरवा रहे हैं तो अब्बा जान ना कहा जाए उनको तो क्या कहा जाए अच्छा तो इसलिए अब्बा जान भाई जान हनुमान की जाती बता रहे हैं आप भुदेव शर्मा जी सुना आपने वह कह हैं कि धर्म की रानीती तो आप लोग करते थे आज फिर तिलक लगा के घूम रहे हैं आप तिलक जी मुझे मेरी पूरी बात कहने का मुका दिया जाए कि देखिए ऐसा है कि सपा हो बस्पा हो या भारती जनता पार्टी हो ये तीनों ही पार्टीयां जाती और धर्म की राजनीत करती हैं जेसे ही इलेक्षन आता है इनको इंडू आते हैं पान साल तक इनको कोई इंडू नजर नहीं आते है इनको जब हिंडू नजर नहीं आते, जब इनको हिंडू धर्म नजर नहीं आता, जब रात के 12 वजे हिंडू धर्म में हमारी बेहन बेटियों को पुलिस प्रिसासन के द्वारा जला दिया जाता है, जो हमारे धर्म में नहीं होता है, इनको जब धर्म याद नहीं आता है, ज जब हिंदु धरम के लोगों कोई ओटलों में इनके पुलिस प्रिसासन के दोरा मार दिया जाता है, जब इनको धरम याद नहीं आता है, जब उसी हिंदु धरम के लाकों करोडों बैरोजगार युवा, जब अपने रोजगार के लिए अधिकारों की मांग करते हैं, तो उन बेबस बरबरता पूरवक लाटियां बरसा ही जाती है जब उनको धरम नहीं आता है कि जब उसी हिंदू धरम के किशार अपने मांगों के लिए सड़कों पर एक साल से डला हुआ है तब इनको हिंदू धरम याद नहीं आता है योगी जी कहरा आपको दुख क्यों हो रहा है किराना गए वो कहना है कि अगर हम पीडित हिंदू परिवार है उनसे मुलाकात कर रहे तो आपको दिक्कत क्या है क्यों दुख हो रहा है यह बताईए कि लखिंपूर कीरी में जिनको इनके नेताओं के द्वारा गाड़ी से कुचला गया क्या वो हिंदू नहीं थे क्या व इसलां कर दिया और इन लोगों ने उत्तरप्रदेश की जंता का वो हल किया है जिसके कान आज उत्तरपरदेश की जंता इन पार्टियों को छोड़ करके कॉंगरेस पर दाकर क्यों खेले वो कह रहे है आपको पंदिर पार्टिए आठीघ्धियन के चाहने के मिश्ड़ ऑन को मुद्दा हो किशानों को मुद्दा हो मजदूरों को मुद्दा हो हर मुद्दे को ले करके हम चुनाम में जा रहे हैं यह हिंदू-मुस्लिम करने का इनका काम है हमको हिंदू-मुस्लिम तो प्रदेश का विकास कैसे करना है कि इस देश को विश्वगुरू बनाना है लखनौ का रास्ता अब कहराना से होकर ही जाएगा ना आप लोगों के मुताबिक की खेल रहे ना सब यह तो बड़ा विचित्र सा सवाल है मैं तो कहता हूँ कि यदि राजनितिक द्रिश्टी कौन से देखा जाए और यदि समवैधानिक रूप से विधायका की द्रिश्टी से देखा जाए तो हर विधान सबा से हर लोग सबा से होकर लखनौ का रास्तात है होना चाहिए और हर विधान सबा विशेश है हर क्षेत्र विशेश है हर व्यक्ति विशेश है और ऐसे में अन्तियोदय का जो सिध्धान्त है वो सार्थक होता हुआ नजर आता है अभी बात कर रहे थे तो बता रहे थे कि योगी जी एक ऐसे मुख्यमंत्री है जिन्होंने तीन बार दोरा किया यह वास्वित्ता है कई भ्रहंतियों को तोड़ा है एक ऐसा मुख्यमंत्री इस प्रदेश को मिला जो निस्वार्त भावस है सत्ता का रोब नहीं है सत्ता का लालच नहीं है एक ऐसा ही राजा होना चाह चुनाव विकास पर होना चाहिए या फिर सामपरदाइकता के अभर पर चुनाव हमेशा विकास पर होता है चुनाव हमेशा विकास पर होता है और जनता चुनाव मैं जिसको चुनती है चुनाव करके पहली बार कहां याद आया है हां दो हजार नहीं ऐसा नहीं है याद आना भी चाहिए जो नहीं आना चाहिए जहां जाकर के यदि ये देखिए ये एक राजनीतिक चर्चा का विशह है ये उनलों के समय है अच्छा इससे फैदा मिलेगा हिंदुत के जंडे को देखिए फाइदा तो सबको मिलता है गैस आ राजिती के पंडित भी है और बड़े ज्याता आदमी प्रभू जिरा बताईए उत्तर प्रदेश की आवाम को क्या वाकई मैंने नराज हो गए शाही साथ भी नराज हो गए दीपक जी भी नराज हो गए मैंने तो इतना ही पूछा कि लखनाओ का रास्ता केराना से होकर खुजरेगा और चुनाव आया तो केराना याद आ गया क्योंकि ये इस मुद्दे को भी उस सारो भौमिक तरीके से नहीं रखता रहे हैं अपनी पाल्टी के मैं शुरुआत करता हूँ जब आदम जात की उत्पत्ती हुई आदमी की आप जड़ा मुझे ये बताईए कि सबसे प्रमुख मुद्दा जन्म लेने के बाद हर जीओ क क्या होता है सुरक्षा होता है करेना का मुद्दा जो है वो आपका सुरक्षा और पलायन से जुड़ा हुआ है तो मैं ये बोलूँगा कि जब आदमी पैदा हुआ तो पहले जंगलों में रहता था वो गूफा में गया तो सुरक्षा के लिए गया सारे देश आप अमेरिक के हिस्टी में तो आज अगर कैरेना में या किसी और जगा पे सुरक्षा का मुद्दा सरकार बना रही है चाहे वो योगी हो चाहे सपा क्यों हो बसपा क्यों कॉंग्रेस क्यों हो पार्टी को छोड़ दीजिए वो बुरा नहीं है मैंने आपको बोला मानो इतिहास की उत्पत है का मिजाइल सेटलाइट वगरा सब जो बन रही है सुरक्षा यानि सुरक्षा का मुद्दा हमारे लिए नहीं दुनिया में हर प्राड़ी के लिए इंपॉर्डेंट है दूसरी सबसे इंपॉर्डेंट जी जो बीजेपी के प्रवक्ता और आरेस के नहीं बता पा रहे है देखें इंपॉर्डेंट क्या चीज है आख सनातन के इतिहास को देखिए कराना में पलायन मैं तो बोलूँगा यह एतिहासिक घटना है कि कराना में एक नेता ने पलायन को रोका और वो उसमें बात कर रहा है वहां जाके पाकिस्तान से पलायन सनातनियों का हुआ हिंदू करें चाहें कॉंग्रेस करें जो भी करेंगा मैं उसका स्वागत करूँगा दसीयों हजार साल के क्यास में अफगानिस्तान से हमारा पलायन होता रहा है भारत भूमी पे रहने वाले लोगों का पलायन चाहिए केराना मुद्दा बनेगा चुनाओं मैं आपको ऐसा लगा है अरे चावला सर, मैं आपको बताता हूँ, इसके पहले जो चुना हुए है, 5000 साल पहले के भी मुद्दे बने हैं, कांशीराम कौन सा मुद्दा बनाती थी, तो चुनावाँ में तो 5000-10,000 साल पहले का मुद्दा बनता है, और ये प्राग है तिहां सिक्काल के मानव का अर्विश कंठेरिया साब, चुनाव आया तो कहा है, लेकिन आप लोग क्यों नाराज हो रहे हैं, योगी जी जा रहे हैं, तो वो हिंदू पीडित परिवारों से मुलाकात कर रहे हैं, तो आपको क्या दिक्कत? क्यों परशान हो रहे हैं? चालादी समाजवादी पार्टी का कोई भी नेता नहीं माराज हो रहा है, हमारे राष्टी अर्दक्ष मौजए का साब साब कहना है, कि सारे चार फाल में एक रुपे के इन लोगों ने काम नहीं किया है, अगर उन्हों ने सही तरेके से हॉस्पिनल बनवाये होतें, और आ जाना चीजे कहीं नहीं जाया है, हम इस सफंग रहने के मदब हो, इनके जो प्रिथम आफसल में इनका रखा गया है, हिंदू-मुस्लिम करने की कोशिच कर रही है, आज अगर इनोंने विकास का कार किया होता है, तो आज यह नहीं कोई भी काम करने नहीं में नहीं जी, मुला मुलायम, तो आप क्या करते थे? अगर इनोंने चार साल में विकास किया होता है, आज किसान किस तरह हो रहा है, इनोंने तो पांच एक कलो जो गल्ला देते हैं, उसकी भी बंद करवादी, तीस नॉम्मर से भी बंद होने जा रहा है, ठीकिना, अभी भूदेश है माजी, जो कॉंग्रेस के लेता है, कटारि सुनिये ना मेरी बात तो सुनिये, सुनिये ना, एक सेकिंड, मैं पूछ लूँगा अश्वनी शाहिस से, एक सेकिंड, अभी सुनिये ना, एक सेकिंड, भूदेश शर्माजी कह रहे थे, कि भाया, बीजेपी हो या फिर सपा हो, दोनोंने जातिवाद और धर्म की रानिती की है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कॉंग्रिस के निता कह रहे हैं, क्यों आपको लगा भूदेश शर्मा जलती से जवाब दीजिए, हिंदु मुसल्मान समाजवादी पार्टी करती है, फिर मैं शाहिद आपके पास आ रहा हूँ, एक सेकिंड ना, अर्विल का टेरिया आपको एक सेकिंड सुन लो ना, प्लीज सुनो, तेलक जी, ये तो उत्तर प्रदेश की जनता जानती है, वहां का युवाज जानता है कि किस तरह जाती विशेश को हर चीज में अगोसित रूप से आरक्षड दिया गया, इतनी भी बढ़ती आती वो एक जाती विशेश के बताओ ना आप मुझे, यादवों के लिए सीधा है, यादवों के लिए जो आरक्षड अगोसित रूप से इत्रपदेश में दिया गया, जो सपाकी सरकार में, वो सारे पूरे इत्रपदेश के हुवा जानते हैं, इसी का इनको नुक्षान हुआ, और नहीं नहीं नहीं, अरविंजी भालतू बाता नहीं है, यह आप रिफार्ड उठाइए, हर भर्ती में, हर भर्ती में, जिस तरह से एक जाती मिशेट को सपा के द्वारा, और एक बसना के द्वारा, जो अगोसित रूप से आरक्षड दिया गया, हर टीप में तॉप पर, हर जगे, हर जगे भर अबात, जगे भीला आइडी, है एक जर्णा के द्वारा, मुस्लमों की राजिए ठीना सब्सक्राइग बस्तान सननन में, एकट कम बसने, जो जगे, हर जगे ईइड बसक्यां पहर जाएगी, हर टीनता पार्टी — प्र्तर कुलेसन गया थादा है, टेनके संख्र बारार ह ज अरवीन जी सपाकी सब्कार जाने के बाद आपड़ प्रपुलेशन कहा बहीं? सपाकी सब्कार के बाद वह नहीं हुआ? उसके बाद प्रफुलेशन नहीं हुए? चाहे UPPCAedo, चाहे किसी भी प्रकार की भर्तिय उतर पर्देश में हो, ऐ यह आप चेक करके आईये आप जा करके देखिए किस तरह से जाती विशेश के लिए आपने साम प्रदायक्ता की राजिनी तो करते हैं जिस राम के नाम पर जिस गाय के नाम के नाम के नाम पर बीजेपी बहुत मांगती है जो जो मंच है ना यह मंच है जंता का देखिए मैं वो पत्रकार और वो तो हूँ नहीं कि भाईया लड़ा दो तक्रादो भिड़ा दो मैं जनता के सवाल लेता हूँ और जनता के सवालों को इस मंच के जरी उठाऊंगा ये मंच जहिस माध्यम से जनता का सवाल आए अब ही एक सवाल आया फेस्बुक पर इन्होंने कहा सामपरदाइक्ता मिश्रा जी शाही जी अब ही भुदेव जी ने कहा कि बीजेपी और सवाल सामपरदाइक्ता हिंदू-मुसल्मान की राजनीती करती है तो मुझे एक बात बताईए ये शाह बानू को लेकर किसने राजनीती की शाह बानू भूल गए आप और भूल गए आप कि जब देश के प्रधान मंतिरी ने कहा कि पहला हग प्राकितिक संसाद्रों पर अल्प संक्यों को का है तो यह कौन सी राजनीती थी शर्मा जी यह कौन सी राजनीती थी जब आप पोट में अफिटेरिक साखिल करते हैं आतंक्यों को लेकर आसुब आते हैं ये कौन सी रानिती थी तिलग जी जो कहते हैं वो करते हैं और जिस तरह की आप बीजेपी के जो प्रवक्ता है या सफा के प्रवक्ता हैं ये जो राजनीत करते हैं वो कॉंग्रेस नहीं करती है लिए राम मंदिर के जो दर्वाजे कोले गए ते वो भी कौंगेस की सरकार में खोले गए थे मालूम है आपको शाह भानू के बाद यूखोले आपने अब देखिए ते लिए तो फिर राम ही नहीं तो फिर राम ही नहीं प्रभू राम ही नहीं तो फिर आरों मैं कि विश्राप के पास अब देश में सिच्छा को बढ़ावाद दिया देश में स्वास्ते को बढ़ावाद दिया देश को भी सब्सुबरू बुना गंबराने के लिए काम किया अब भी पास की यह फायदा मिलेगा आप तो कहरें हमने रोजगार दिये लोगों को पकड़ पकड़का रश्वनी शाहिए आप कह रहे हमने विकास की गंगा बहादी लोगों के घर नल और जल पहुचा दिया हमने इतना विकास किया लेकिन फिर भी मांगते हैं वोट आप हिंडू मुसल्मान पर प्रभुराम के नाम पर शाहिजी हमने हमने कहा मांगा है यह तो परसेप्सन सेट कर रहा है य अगर इसको आप हमारे कहने पर अगर इस की कहा जाए कि नहीं यह कहते हैं कि इनोंने कराया मान लेते हैं आपकी बात हम राम के नाम पर देखिए राम हमारे राम हमारे राम सब के हैं परे बसे के हैं आपके नहीं है आंप यह सब देखिया राम परे इनोंने बात करने दीजिए के यह क्टेरिया थाप एक सेट झाहिए कर वारा खिए ना एक इक शकनद ईक सेटनE करवा लिया कि राम का ना में लेंगे तोowa हम स्प्छा एक कि नाम अपने चोटे चोटे पड़ोची देशों से भी अर्टाली से अधिक रेंक में पीछे चला गया बुकमरी में एक सो एक में नंबर पर आगए हम अफ्रीका देशों के बरावर में देश में लोग भूके मर रहे हैं महगाई चरमिस्तर को चू रही है उन लोगों के रोजगार चिम लिए जल्दी से अश्वनी शाही जवाब दीजे आप में देश को जिए लेके करके शर्मा जी का ओडिय आवाज इको हो रही है अब निवेदन करूंगा भूदेश शर्मा जी से और एजबिन जी से कि किर्पया बीच में ना बोले क्योंकि आवाज इको होके आ रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा है प्लीश आई इक बात आप अभी अभी मैंने राम की बात रही कि हां राम हमार पिटेंट नहीं करा रहा है वो सभी हिंदू के है जो हिंदू हिर्दय से है जो हिंदुस्तान में निवास करता है दूसरी बात में आता हूं मैं इन्होंने अभी कहा मांगाई पर आप आईए और भुदय शर्मा जी ने अभी तुरं तुरंट कहा थीज़ें कई आरोप लगाए इन्होंने शर्मा जी आपको है आपको पता है एक सेकिंड एक सेक्ड प्राइब प्रॉक्त ऑड़े बात चुडार पर रिच्छा आदर शर्माजी के पास जाना है निचे इस रखषवनी चाही का आदर शर्माजी को बात करने कि अब भी ने पूर नाटा है दो एंजी ओ बनाते हैं विदेशों के उन्हों ने बना दिया चलिए मान लेता हूं हंगर इंडेक्स में तिलग जी आपके अगल बगल मैं शरा विसाजी से पूछता हूं यह अर्बिन जी से पूछता हूं इनके अगल बगल जितने लोग भुपमरी से मरें ह मुझे एक संक्या कफम खाके बता दें दूसरी चीना कहना चाहता हूं जो परिवारों को आप मुफ्त में राशन देते हैं शुनी शाहिद जो बंद होने जा रहा है देखिए उत्तर परदेश में यह अभी उत्तर परदेश में रासन अभी मार्च एक स्टर जारी रहेगा बाकी ड़़ाओं पर बंद हो रहा है ना तिस नौमर को बनो रहा हूँ। इसके जानते हैं आप टीस नौमर को बनो रहा है। जीु औरे एक एमिश्ञाएख एक सेकिन एक सिंदार आपके पास आघाएख हूरूर। मैं आपनी बात पूरी नहीं की मैं हारा दूरा मुखा दूंगा अश्वानी शाइल पी प्रामुखा दूंगा एक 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 करके प्लीस कटारिया साइश्वानी शाइ Siri आपको पूरा मुखा दूद्ध से जादा अश्वानी शाsınız आप जानते हैं मैं सत्ता से ही सवाल पूछता हूँ क्योंकि मुझे मालूम है कि जवाब सब्सक्राइब पूछे तो जवाब तो लेने दीजिए हाँ मैं लूँगा सवाल का जवाब एक सेकरए बहुत देर से सब्सक्राइब का परदान मंतरी नहीं है और हंगर इंडेक जिससे देश को इस तरीके की बात होती है ये बाहर जाकर राहूल गांजी जिस तरीके से बेज़त कराते है ये कांग्रेश वो काम करती है मैं यही कह रहा हूं तिलाकी जी इसका जवाब मुझे देने दीजिए प्लीज एक सेकंड और दीपक शंगदार एक मिश्रा जी मुझे एक बात बताई ये कहराना क्या वाकई में किसान आंदोलन की कार्ट साबित हो सकता है बहुत जिम्हेदारी से मैं सवाल पूछ रहा हूं मिश्रा जी इसके पीछे का लॉजिक दूंगा भी मैं मिश्रा जी जी लेकिन मैं आपको बताऊं कि किसान आंदोलन की जो आप कार्ट बोल रहे है ठीक है लिटिलबिट डेमेज वगड़ा हो सकता है उसके प्रभाव वगड़ा सारी चीजे होती हैं लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि किसान आंदोलन को देख करके कर्याना का मुद्दा उठा ह कराना का तो मुद्दा इसंपे तो हम आपके साथ ही पिछले सालों में भी कई बार कर चुके हैं तो ये उस कराना का जो मुद्दा उठा है वो इसलिए उठा है कि वहां पे सारी चीजे सही हो गई हजारों साल में पहली बार ऐसा हुआ कि एक ऐसा शासन प्रशासक आया जिसने सनातनियों के प्रवास को प्रवास नहीं पलायन को रोक दिया अफगानिस्तान से ले करके मैं पूरे भार दाके दोरा किया गया हो मैं फिर बोलता हूँ किसान का मुद्दा अलग है उसका असर कुछ और पड़ेगा उसका डैमेज कंट्रोल बीजेपी कैसे करेगी या दूसरे पक्ष के लोग गूसरी पार्टिया कैसे उसको इनकैश करेंगी वो अलग चीज है कहराना का मुद्द तो दस्यों हजार साल पुराना सणातन की समस्या है पलायन अफगानिस्तान से पलायन काश्मीर से अभी देखे काश्मीर से काश्मीर में चलता रहे हो रहा है वहां से मल्तूरों को पखाया जा रहा है पहले भी जन्ता प्राइटी की सरकार में जब आपके ही लोग सरकार में थे तब भी बगाए गया और आज भी आपकी सरकार है आप जिस नाम के बहुत मांचे हो आज वहीं आपकी सरकार में होता है कर डिजय को रोकने का प्रयास को हुआ अभी जो कुछ दिर पहले मज्दूरों को हिंदू को बहुत कर्कार में वह किसकी सरकार में ती अभी रहे मिस्तरा जी मिस्तरा जी सरकार वहाँ पर आपकी है राज्यपाल आपका है वहाँ पर एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड आश्वनी शाहिए एक सेकंड इसे कि नहीं पूछ रहा है कि वाकई कहराना का मुद्दा उठाकर यह किसान आदोलन की काट तलाशी जा रही है क्या देखिए ये ये एक राजनी तिक विशय हो सकता है और संगठन की अपनी अपनी विवस्थाइं हो सकती है कि वो किस परकार से पर मैं नहीं समझता कि जंता जो है ऐसे भटक सकती है मुद्दों से अच्छा जंता हमेशा सही को चुनती है 2014 उनने 17 और 2022 फिर एक उधारन वने है तो आप ये चारे की हिंदुत के एजंडे पर ही चुनाओं लेकार एजंडा विकास का है कहां विकास का है एजंडा जो है हर वेक्ति प्रशंसा की सूची में आ जाए हर वेक्ति का जीवन जो है एक संब्रांत ताव की और बड़े ऐसे विशय का है एजंडा इसका है कहां एजंडा जाती का नहीं है धर्म का नहीं है संपरदाय का नहीं है एजंडा विकास का होना चाहिए एजंडा समाज के निर्माड का होना चाहिए एजंडा समाज में सकारत मत्ता मिलाने का होना चाहिए एजंडा कभी संपरदायक नहीं होना चाह पाहिए कि हम राभ करना पर वोट माँगेंगे दिलक जी केराना चुनावी विशय नहीं हैं केराना सामाजिक विशय अच्छा ऽालायन सामाजिक विशय दवके नहीं तो कहराने का मतलब यहीं हुगा लगा टोधार कि 2013 के दंगे की याद दिलाना यदी इस देश का घार संखेक समाज इस परकार से रहे करें और तो एकने जेश करके में पर हुए? अबी एके मुफ्राजी बहूत अच्छी कर रहे थे पलायन हिंदुत क्यों करता अच्छा सूट कर गई तिलागी जी मैं इनकी बात कर जवाब देता हूं तिलागी जल दिना रहा है को और महतपूर्ण विशेपर अश्वनी शाहिगा अभी भूदेव शर्मा जी कह रहे हैं कि केवल याद्मों का खल्याड किया लिए यह समाजवादी से परिवारवादी हो गए परिवारवादी होने से बिकास आएगा क्या अरे आज देखिए आतंकवाद खतम हुआ है अब कश्मीर में सेना के उपर पत्तर ने पेके जाते अब अलगाओ आपकी बाते नहीं होती है अज किक पोछे हिंदुस्तान का इस सम्माना जाता दीपक शंदार एक सेकेंड एक सेकेंड आज मिश्राजी की बोली दीपक शंदार को बहूत अच्छा बोल रहे हैं मिश्रा जी जो बोल रहे हैं अच्छा बोल रहे हैं मिश्रा जी की बोली आज इसलिए अच्छी लग रही है मिश्रा जी आज हिंदुत की पिछ पर खेल रहे हैं और मिश्रा जी कल को गोले रागे के आप देश में दीवाली पर गम फोड़ने की बात नहीं होती है अच्छा कि टेश में दिवारी मनाने की बात हो टी है एक सकिंड एक सकिंड एक से किन मैं एक बात कर रहा हूं एक बात एक बात एक से किन दमन क्यों जहलेगा हिंदू समाज जो समाज इस हिंदू राष्ट्र, हिंदुस्तान ये राष्ट की रीव है, वो ऐसा दमन के उछ धैलेगा। एक सवाल का जवाब ले रहा हूं फिर मैं पूरा समय अच्वारी चाहिए को दूबा एक सेकिंड एक सेकिंड एक बहुत मैं जिस देश में एक शर्माजी प्लीज शर्माजी समध क्यों नहीं है आप और आज वही देश बीट के निर्देव जी उन गायों को काट दिया था सं पीसियार, PCR एक सेकिंड प्लीज, PCR, PCR फ्लीज. एक सकेट अब सबका audio नीचे रहेगा सबका audio नीचे रहेगा सबका audio नीचे रहेगा सबका audio नीचे रहेगा शर्मा जी का audio नीचे प्लीज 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 परिवार का जिस परिवार को यह नहीं प्लीज अश्वनी शाही जी अब सुन लीजिए सुन लीजिए मैं जिसान आंदोलन की काठ है अश्वनी शाही जी सुन लिजिए सवाल सुन लिजिए लड़ना नहीं आराम से दरबसर इसके पीछे सवाल के पीछे भाव था अब मैं उस पर आता हूं सब लोग ध्यान से सुनिएगा सत्यपाल मलिक जी का नाम सुना है अश्वनी शाही जी सुना है ना सत्यपाल मलिक जी कहते हैं कि जानवरों की मौत पर दिल्ली से शोकसंदेश आ जाता है मगर किसानों की मौत पर कोई शोकसंदेश नहीं आता आंदोलन की बात करते हुँ वो कहते हैं कि देश में इतना बड़ा आंदोलन आज तक नहीं चला जिसमें 600 लोग शहीद हुए अमूमन कोई हास्ता होता है तो दिल्ली के नेता का शोकसंदेश जाता है लेकिन किसान आंदोलन के दोरान कोई प्रजर्शन कारियों की मौत पर संसद में भी प्रस्ताव नहीं दिया गया ये सत्यपाल मलिक जी की बातों के भाव में सरकार निशाने पर क्यूं है आप तो कह रहे हैं अपने विकास कर रहे हैं सत्यपाल मलिक जी कुछ और कह रहे हैं अश्वनी शाहिदी देखिए देखिए इसको आप एडलाइन भी चला सकते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिए आर्विन कठेरिया साब सवाल आप से पूछ उपा तो आप जवाब दीजिएगा प्लीज आप लोग कहते हैं कि सब्ता से सवाल नहीं पूछे जाते हैं अर्विन कठेरिया साब कठेरिया साब सवाल पूछ लूँ सवाल पूछ लूँ आप लोग कहते हैं सब्ता से सवाल नहीं पूछे जाते सवाल पूछ लूँ वरना वहाँ बैटके सर्टिफिकेट देंगे आप रुख जाई एक सेकंड अच्वनी चाही जवाब दीजिए क्यों कहने सकते बान मलिक जी ऐसा तिलक जी देखिए चाहें अर्बिन जी हों बड़ा बिन अमरता से मैं कहना चाहरा हूँ कम से कम डिवेट की गरिमा को आप लोग बना के रखें अपने टाइम पर बोलें आप सबका और यह निचे कर दिया है इधर आप चाहलू हो जा रहे हैं क्या तरीका है वाई गरिमा नहीं चाहुला साब एक म्यूट का बटा में सबके सामने जब कोई दूसरा बोले तो म्यूट कर ले शाही जी सवाल का जवाब मेरा सत्यपाल मलिक जी देखिए लोगतांत्रिक देश है लोगतांत्रिक पार्टी है उनका बोलने का अपना हक है राजपाल के पद पर रहते हूं अगर वो बोल रहे हैं तो मेरी भासा में मैं कहूंगा कि पहले वो इस्तीफा दे पिर कुछ बोले जाकर अच्छा आप तो कह रहें लोगतांत्रिक हैं फिर आप कहरें स्वाल दे फिर बोले मैंने कहा ला कि लोगतांत्रिक जी से कोई बोल सकता है मेरा अगला सवाल मेरा अगला सवाल मेरा आपको मालूम है सुप्रीम कोट ने आज लखिमपूर खिरी के मामले पर चौथी सुनवाई की कोट ने क्या कहा मैं पता चल रही है उन्हें रत्ती भर भी इस पर भरोसा नहीं है सुप्रीम कोट को यूपी सरकार की जाच पर भरोसा नहीं है आप समझे रहे श्वनी शाही समाल क्यों उठा रहा है सुप्रीम कोट फिर बताइए चौला साब देखिए सुप्रीम कोट में जो जज साब हैं वो भी एक मनुस्य हैं और जो आज उन्होंने कहा पूरी बात सुनियेगा बीच में कोई नहीं बोलेगा जब उन्होंने एक बात कहा कि नयाइक समीति का परिवारों से जिनके अहां लोग मरे थे उनके परिवारों ने जब नाइक समीति की मांगी परदीब जज कुमार की नियुक्ति उत्तर प्रदेश सरकार में कर दी तो आज जस्ताब को ये निड़त देने की क्या जरूरत थी क्या वो उस जज के ऊपर भरोसा नहीं करते हैं अच्छा चलिए पर भरोसा नहीं एक छोटा सा सवाल का मुझे फिर जवाब दीजिए यही सुप्रीम कोट अगर अगर कोट राम मंदिर और सी ए को लेकर अपना कोई भी स्टेटमेंट और कमेंट करता है और जज्जमेंट जाली करता है तब आप ताली और थाली बजाते ह बजाते हैं कि नहीं बजाते हैं आज कोट कि किसी पर आपको दिक्कत होगा है अपनी बात को फिर से दोरा आ रहा हूँ उसके बात आर्थ निकालिये नियाएक समिती का गठान उत्तरफर्देश परकार कर चुकी होती है हाँ हाई कोट के रिटार्ट जजज परदीपकुप मैं यह कह रहा हूँ कि फिर लखीनपूर के गुनेगारों को बचा कौन रहा है सुप्रीम कोट को ऐसा क्यों लग रहा है क्यों लग रहा है कोई नहीं बचा रहा है कोई नहीं बचेगा जो गुनागार थे वो गुनागार जेल के पीछे है जानते हैं आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश की जनता को ये भी बताईए कि अब तक इस मामले पर कितने फोन जब्त हुए जानते हैं अब कितने फोन जब्त हुए ये फोन आज सुप्रीम कोट का आपने पड़ लिया कि एक फोन जब्त हुआ तो उसको बता रहे है एक फोन जब्त हुआ हैं और अपने फोने फोने जब्त हुआ है जब यह माननी सुभीम कोट के सामने है तो उसे बताना क्या है हाँ यह पुलिस अरिकारी जिसने नहीं किये आपने फोन एक सेकिंड एक सेकिंड बीपक शंगार एक आप आरेसिस के चाहरे हैं आप बीजेपी के नहीं है बीजेपी जवाब दे देगी आप क्यों बैक फाइरि आप दे दिजेगा एक से प्रयास होना चाहिए मैं उसी प्रयास के अधार पर सवाल कुछा अभी क्या है अभी SIT जो भारत की बड़ी तो आने दीजिए ना तिलग जी आपको क्यों कस्थ हो रहा अगर जानकारी देना चाहते है एक तरह से तो आप भाजपार एसे तो मिला दीपक भाई एक चोड़ा सवाल पूस्तूरू लेकिन सचाही नहीं आपने का चलिए दस आगोपी हिराजत में लिए उत्ते से एक का फोन जब दुआ नो का नहीं मुझे एक बाल बताईए तहरीर में नाम था ग्रह राज्यमंत्री का तहरीर में एक महीने हो गए एक महीना पांच दिन हो गए एक महीना भी नहीं एक महीना पांच दिन हो होगा ना सर उनसे कोई पूछताच भी नहीं हुए क्यों तो इसको पूरा फिर सुनिए का मैं कहना चाहता हूँ तहरीर में उनके उपर धारा क्या लगी थी तो इसलिए जाच नहीं होगी एक सो बीस भी किस पर लगती है नहीं जाच अधिकारी यह समझता है कि वो देश के मानने ग्रियमंत्री है वो कहीं भागने वाले नहीं भगोड़े नहीं है जब कहा जाएगा वो आजीर होंगे फूश्टाज के लिए उपलब्द है एक महीना पास दीर होगे पूस्ताज नहीं होगी कोट पूछ रहा है आप तै करेंगे मैं क्यों तै करेंगैं मैं तो आप से पूछ रहा हूँ आप बता दीजी को एक सिंद, शरमा… आई कोट सुप्रीम कोट संगयान में नहीं लेते हैं तब तक तो कोई कारवाई नहीं होती है शर्माजी रुकिया एक सेकिंड एक सेकिंड एक सेकिंड एक सेकिंड जवाब जल्दी से अब लखेंपुर ने पचास लाग देगा तरंटारं में क्यों नहीं दिया पाच रुपिया दिया वे बड़ी में लखेंपुर तुम्हारा लखेंपूर लगों के लोगों के लोग न बोले है देश का ग्रह राज्य मंत्री जवानत पर अर्विंद कटेरिया का ओडियो नहीं आ रहा है दीपक शंदर जल्दी से अपनी बात कम्प्रीट करिया आप क्या कहना चाहिए आप पूरी सरकार परी है नहीं सुन लिजे कुछ समवैदानिक बात दिताएं होती है इस देश में जो समवैदानिक पद पर आसीन व्यक्ति है उसके लिए कुछ ववस्थाएं होती है और उन ववस्थाओं के तहती ही जो है इस परकार के निर्णे इस परकार की पूस्ताच और इस परकार के संग्यान लिये जाते है इन ववस्थाओं में रहकर के कारिवाई होगी अभी ज सब लोग बोल दीजे भाई हमें हिंदू का वोट नहीं लेंगे या बोल दीजे जो हिंदू है उनके वोटिंग राइट ही कतम हो गए 80% जहां की पापुलेशन हिंदू हो आप उसको राजनीत से अलब कैसे कर सकते हैं उनकी बात आप चुनाओ में राजनीत में अर्थतंत्र में हर एक दिन आप उनको कैसे हटा सकते हैं बातों से आप मुझे बताईए तो रही बात हिंद आप तुटि यह पताने हैं चावला जी आपनी पराकास्टा पही तहीं था झाद्धा था जब धर्म के अधार पर होता था रफशा कंदिन ने के लिए आपको सब्सीडिय दे जाएगी धर्म के आधार पे 500 काम किये जाएंगे और हिंदु धर्म के नाम के नाम पर किसी गरीब को आनाज दे दिया जाता है कुछ तो वो पुरा है क्या पैदा तो होना चाहिए ताहर धर मुझे नाम पर ही हो तैंक यू सो मज़ बहुत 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 शुक्रिया ये एक मुहीम है मैं आपको बता दूँ ये तमाम मुद्धे जो जनता के जहन में हैं हम इस प्लेटफॉर्म से लगातार रोस्त शाम सोंवार से लेकर शनिवार इसी मन से उठाएंगे जनता की आवाज और बेबाग सवाल पुछेंगे आप लोगों से जो जनता के जहन में सवाल हैं तो इसलिए शाही जी बहुत शांदार तरीके से अपनी बातों को रखा आपने कठेरिया साथ और भुदेश साथ बहुत-बहुत शुक्रिया एके मिश्रा वेबाक अंदाज वही और दीपक शंगदार आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया तैंक यू सो मज़ कल फिर होगी मुलाकात सोमार से शनिवा आठ बजे इसी मद पर फिर मिलेंगे नमस्कार जैहिंद जैभारत फिर दोस भ्यापारियों का पेड़न करेगा अराजक्ता किस्तिति पैदा करेगा दंगा भड़काने का प्रियास करेगा तो उसके आने वाली कई बीडिया भूल जाएंगी फिर कि कैसे दंगा होता है प्लाइन करने के लिए मजबूर करने वाले अपना दी आपने बिगवस साड़े चार वर्स के अंदर देखा होगा स्वयम प्लाइन करने के लिए मजबूर हो गए